हर हर महादेव वक्तों जैश्री राधे भक्तों इस वीडियो में हम सभी डिस्कस करेंगे वामन एकादसी जीहां जिसे हम परवर्थिन एकादसी भी कहते हैं उसका व्रत किस दिन आप सभी वो करना है और किस विधी से करना है इस सारी बाते हम इस वीडियो में डिस्कस भक्तों आपने से कुछ डिवोटीस कन्फ्यूज हैं कि इस वर्ष एकादसीतिति का व्रत किस दिन करना है इस वर्ष एकादसीतिति 16 सित्मबर 2021 को दिन गुरुवार का होगा इस्टार्ट होगी 9 बच के 36 मिनट पे सुबग के समय एक मेंच 16 सित्मबर को जो एकादसीतिति होगी वो दसमी युक्त होगी और जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है हमारे सास्त्रों में गरुन पूरार में ऐसा उलेख आता है कि हमें दसमी युक्त एकादसीतितिति का व्रत नहीं करना चाहिए दसमी युक्त एकादसीतितिति का व्रत माता गांधारी ने एक बार किया था जिसके वज़े से उनके सो पुत्रों का नास हो गया था तो हम सभी एकादसी तिथी दसमे युक्त नहीं करेंगे इस वर्स एकादसी का वृत आप सभी को 17 सिप्टेमबर जी हाँ 17 सिप्टेमबर 2021 दिन होगा फ्राइडे का उस दिन आप सभी को एकादसी का वृत करना है एकादसी तिथी फ्राइडे के दिन सुब आठ बच के 7 मिनट तक रहेगी इक मिन्स सुर्योदे के समय एकादसी तिथी रहेगी इसलिए हम सभी एकादसी का वृत फ्राइडे के दिन 17 सिप्टेमबर को करेंगे भक्तों एकादसी का पारण जो होगा वो आप सभी हम सभी 18 सेप्टेमबर 2021 को मिस दिन होगा सनीवार का उस दिन पारण करेंगे जो पारण का समय होगा वो होगा सुबद 6 बच के 27 मिनट से लेकर के 6 बच के 54 मिनट का जी हां बहुत कम अवधी है इस अवधी में आपको पारण करना है तो आप सुबद जल जाकर के प्रभु की पूजा पारण करें और इसी समय में पारण करें और फ्रेंज ये जो समय है मुंबई वालों के लिए हैं अगर आपको आपके सहर का पारण समय नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सहर का नाम बता दे मैं आपको पारण समय बता दूँगी क्योंकि हर सहर का सीटी टो सीटी पारण समय जो होता है वो डिपरेंट होता है तो आप पलीज मुझे अपने सहर का नाम कमेंट बॉक्स में बताएं मैं आपको बता दूँगी पारण समय फ्रेंस मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को और भी डिवोटीस के शेयर करें ताकि उनका व्रत खराब नहीं हो अगर आपको नौलिज है तो नौलिज को शेयर करें प्रभु कारे में मेरी हिल्प करें भले का कारे है न किसी का व्रत अच्छे से हो जाए कित क्रिश्णम नारायनम्वंडे क्रिश्णम वंदे व्रजप्रियम् क्रिश्णम् रेपायनम्वंदे क्रिश्णम् वंदे पृताहसुतम् ?! नाम संकीतनम यश्य सर्वपाप प्रणाशनम प्रणामों दुख सम्नह तुम नमामी हरिम्परम अत्वामन परवर्तनी एकादसी महात्मय धर्मराज रिष्ठिर बोले कि हे भगवान भादों की सुकल पक्ष की एकादसी का नाम तथा विधी क्या है उस एकादसी के वरत को करने से कौन सा फर मिलता है तथा उसका उपदेश कौन सा है सोसब कहिए श्रे क्रिष्ण भगवान बोले कि हे राश्रिष्ट अब मैं अनेक पापनश करने वाली तथा अंत में स्वर्ग देने वाली भादों की सुकल पक्ष की वामन नाम की एकादसी की कथा कहता हूँ इस एकादसी को जयनती एकादसी भी कहते हैं इस एकादसी की कथा के सुन्ने मास्तर से ही समस्त पापों का नास हो जाता है इस एकादसी के वरत का फल वाजपे यग्यके फल से भी अधिक है इस जयनती एकादसी की कथा से नीच पापियों का उधार हो जाता है यदि कोई धन पढ़ान मनुष्य एकादसी के दिन मेरी पूजा करता है तो मैं उसे संसार की पूजा का फल देता हूँ जो मनुष्य मेरी पूजा करता है उसे मेरी लोग की प्राप्ती होती है इसमें किंचित मात्र भी संदेह नहीं है जो मनुष्य इस एकादसी के दिन स्रिस्वामन भगवान की पूजा करता है वो तीनों देवताओं अर्थात, ब्रह्मा, विश्नु, महिस की पूजा करता है जो मनुष्य इस एकादसी का व्रत करते हैं उन्हें इस संसार में कुछ भी करना सेस नहीं रहता एकादसी के दिन स्री विश्णु भगवान करवट बदलते हैं इसलिए इसे परवर्तरी एकादसी भी कहते हैं इस पर स्री दिश्ठिर बोले कि है भगवान आपके वज़नों को सुनकर मुझे महान संदे हो रहा है कि आप किस प्रकार सोते तथा करवर बदलते हैं आपने बली को क्यों बांधा और वामन रुपधारन करके क्या लिलाये के चातुर मासवत की विधि क्या है तथा आपके सयन करने पर मनुष्य का क्या कर्तब्य है सो सब विस्तार पुर्वक कहिए शे क्रिष्ण भगवान बोले कि हे राजन अब आप पापो को नुष्ट करने वाली कथा स्रमन की रिये त्रेता युग में एक बली नाम का दानो था वो अत्यन्त भक्त दानी सत्यवादी तथा ब्रामनों की सेवा करता था वो अपने भक्ति के प्रभाव से स्वर्ग में इंद्र के अस्थान पर राज्य करने लगा इंद्र तथा अन्य देवता इस बात को सहन न कर सके और भगवान के पास जाकर प्रार्थना करने लगे अंत में भगवान ने वामन रूप धारन किया मैंने अत्यन ते जस्वे ब्रामण बालक के रूप में राजा बली को जीता इस पर इलिश्ठिर बोले कि हे जनार्दन आपने वामन रूप धारन करके बली को किस प्रकास जीता सो सब सविस्तार पूरख समझाईए इस पर श्री कृष्ण भगवान बोले कि हे राजन मैंने वामन का रूप धारन करके राजा बली से याचना की कि हे राजन तुम तीन पैर भूमी दे दो इससे तुम्हारे लिए तीन लोग का दान का फल प्राप्त होगा राजा बली ने इस एक छोटी सी याचना को स्विकार कर लिया और भूमी देने को तैयार हो गए तब मैंने अपने आकार को बढ़ाया और भू लोग में पैर, भू लोग में जंगा, स्वर्ग लोग में कमर, मह लोग में पेट, जन लोग में हिदय, तप लोग में कंट तथा अन्य देवता आदी सास्त्रा नुसार मेरी स्टूती करने लगें उस समय राजा बली को पकड़ा मैंने पकड़ा और पूछा कि हे राजन अब मैं तीसरा पैर कहां रखूँ इतना सुनकर राजा बली ने अपना सर नीचा कर दिया और उस पर मैंने अपना तीसरा पैर रख दिया और वह भक्त दानो पाताल को चला गया जब मैंने उसे अत्यन्त विनीत पाया तो मैंने उससे कहा कि हे बली मैं सद्यों तुम्हारे पास ही रहूँगा भादो के सुक्ल पक्ष की एकादसी को परवर्तनी नाम की एकादसी के दिन मेरी एक प्रतिमा राजा बली के पास रहती है और एक छीर सागर में सेसनाक पर सयन करती रहती है इस एकादसी को विश्णु भगवान सोते हुए करवट बदलते हैं इस दिन तेलोकी के नाध स्री विश्णु भगवान की पूजा की जाती है इसमें चावल और दही सहित रूपा का दान किया जाता है इस दिन रात्री को जागन करना चाहिए इस प्रकारवत करने से मनुस्य सब पापों से मुक्ट होकर स्वर्गलोग को जाता है जो इन पापों को नश्क करने वाली कथा को सुनते हैं उन्हें अस्व में दियग्य का फल मिलता है जैशीराधे हर हर महादेव भक्तों अगर आपको कथा पसंद आई है पसंद है आई होगी अपने प्रभु की कथा है एकादसी की कथा है तो आप सबसे मेरी रिक्वेश्ट है बस कि प्रभु कारवे मेरी हेल्प करें हर घर घर में एकादसी की कथा पहुंच जानी चाहिए आप इस वीडियो को जाधर जाधा शेयर करें अपने वाटसप ग्रूप पे अपने फ्रेंज के साथ और भी डिवोटीज के साथ चलिए प्रभु से प्रात्ना है वो आप पर मुझ पर हम सब पर अपने कृपा करें दया करें जै जै श्रेराधे हर हर महादेव